अतुल भाई बोलना चाहते हैं महाराष्ट्र पर कुछ?
हाँ हाँ बोलेंगे ना, जरूर बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे।
हम्म
ऐसा है मानक भाई, अभी तो तय हो गई, लाइन तो खींच ली है। अभी अभी महाविकास आघाड़ी में शरद पवार जी की एन सी पी, उद्धव ठाकरे जी का शिवसेना और कांग्रेस, ये तीनों की पोजीशन लोगों में बहुत मजबूत है। सर्वे आए हैं और सर्वे आने के बाद ही एक आपके जैसे चैनल ने सर्वे किया, उसके बाद एक न्यूज़पेपर ने चैनल किया, सर्वे किया, और उस सर्वे में सारी स्थितियां, जनता का मन, जनता कहाँ जाना चाहती है, स्पष्ट होने के बाद बहुत सारी चीजें बदली है। तो आज के तारीख में शायद नेता उधर है, लेकिन जनता महाविकास आघाड़ी के साथ में है। और जनता दो हज़ार चौबीस में चाहे लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो, दोनों में NDA को बुरी तरह पराजित करने वाली है।
अजीत दादा का स्वागत है वापस MVA में या नहीं है, आप भी बता दीजिए।
ये ऐसे आने वाली कोई स्थिति नहीं है, कोई स्थिति नहीं है।
ओके
महाराष्ट्र की राजनीति में अपोजिशन हो, कोई दुश्मनी नहीं है। विरोधक होते, विपक्ष होता है, दुश्मन नहीं होता है। यहाँ लोग एक दूसरे के यहाँ शादी ब्याह में जाते हैं। ऐसा एक किस्सा मैं आपको बताता हूँ। नितिन गडकरी जी अध्यक्ष थे भाजपा के। नितिन गडकरी जी के बेटे के शादी का रिसेप्शन दिल्ली में होता, शादी तो नागपुर में हुई थी। और जब शरद पवार साहब उनको आशीर्वाद देने डायस पर गए तो नितिन गडकरी जी ने उनके पैर छुए थे। तो काफी उत्तर में काफी हो हल्ला मच गया था कि ये कैसा हो गया, इन्होंने शरद पवार साहब के पैर छू लिए। तो ये राजनीति महाराष्ट्र की अलग है, विपक्ष होना यानी दुश्मन होना ऐसा नहीं है।
ओके, चलिए मान लिया, मान लिया, चलिए मैंने मान लिया। बीस सेकंड महेश चौहान, बीस सेकंड क्विकली, क्या पिक्चर बाकी है उसके बाद आ रहा हूं,
अरे मुझे दस सेकंड दे देते।
हाँ मानक जी, मानक जी देखिए ना, अजित पवार गुट ने ये कहा है कि वो वापस आना चाहते, ना हमने।
उसके बाद आपके पास।
अभी आपको अगर ऐसा लग रहा है, अगर आप कंफ्यूज्ड है तो जनता भी कंफ्यूज्ड होगी। तो मैं एक बात बताना चाहूंगा, अगर अजित दादा को वापस आना होता तो क्या वो मंत्री पद का इस्तीफा नहीं देते पहले? क्या वो ये ऐलान नहीं करते कि हम NDA से बाहर निकल रहे हैं, हम उनसे गलती हो गई, हम वापस शरद पवार जी के पास जाना चाहते?
अरे वो ग्रीन सिग्नल जब आपके नेता से मिलेगा तब करेंगे ना, अगर ऐसी कोई चर्चा है भी तो। ग्रीन सिग्नल तो दिया ही ना, आपके नेता खामोश बैठे,
तो इसका मतलब तो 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 वही तो मैं बोल रहा हूं कि कंफ्यूज्ड आप है, अजित दादा नहीं है। अजित दादा नहीं आना चाहते, उन्होंने ऐसा नहीं कहा है, उन्होंने प्रतिक्रिया दी है मीडिया के सामने।
तो बार बार क्यों जा रहे हैं फिर वो आपके नेता के पास?
तो वो आप उनसे पूछिए, उनके प्रवक्ता यहाँ पर बैठे हैं। हमने तो कहा, उन्होंने कहा है कि वो क्यों आए थे अजित।
Okay, closing comment Shehzad Poonawalla. All right Shehzad,
मैंने बताया ना, हम उनका हम हम अगर अगर हम अपने आदरणीय।
आपने एक सवाल पूछा कि शरद पवार, दस सेकंड, केवल दस सेकंड, दस सेकंड बृजमोहन जी, आपने कहा शरद पवार जी उनको क्यों मिल रहे हैं, आपको थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा।
हाँ
दो हज़ार चौदह और सत्रह की जो घटना है मैंने बताया, उसको किसी ने कॉन्ट्रडिक्ट नहीं किया। कांग्रेस का और शरद जी का हमेशा से रिलेशन अनईजी रिलेशन रहा है। अठहत्तर में शरद जी ने कांग्रेस तोड़ी थी और वसंत दादा पाटिल को हटा के वो जनता के साथ, जनता पार्टी के साथ मुख्यमंत्री बने थे। अट्ठानवे में भी कांग्रेस उन्होंने तोड़ी, एन सी पी बनाया। तब से कांग्रेस अननेचुरली उनके साथ बिहेव करती है, उनको कभी ट्रस्ट नहीं करती है। मैं आपको उसका उदाहरण देता हूं। आप बताइए कि कांग्रेस पार्टी जैसे ही उसको लगा कि ये एल ओ पी का तो मैंने किस्सा बताया, पृथ्वीराज चव्हाण जी ने पता है किसको दोष दिया इस पूरे प्रकरण का? उन्होंने कहा ऑन रिकॉर्ड बयान कि पुत्री मोह में मतलब सुप्रिया ताई, जिसको हम भी ताई कहते हैं, पुत्री मोह में पार्टी चली गई, ये उनका अधिकृत स्टेटमेंट है।
यानी यानी
इसीलिए एक सेकंड, मैं दस सेकंड में कंप्लीट कर लूं। इसीलिए देखिए, M V A हिस्ट्री का इंडिया की सबसे अननेचुरल अलायंस, बाला साहेब जी के विचारों को तिलांजलि, शरद जी खुद कंफर्टेबल नहीं, अजीत दादा कंफर्टेबल नहीं, और कांग्रेस केवल जो है वो उसको भ्रष्टाचार करने का अवसर मिल गया।
मैं समझ गया, मैं समझ गया।
आज कांग्रेस पार्टी जो है वो शरद जी को भी ठीक से क्या ट्रीट कर रही है, वो शरद जी को देख रहा है।
शहजादपुर शहजाद बेसिक शहजाद बेसिकली इशारा ये कर रहे हैं, इशारा ये कर रहे हैं कि अगर पिक्चर बाकी भी है और पलटी कोई मार भी सकता है तो वो अजीत पवार नहीं, शरद पवार भी पलटी मार सकते हैं। टाइम बिल्कुल खत्म हो गया अभी मुझे, दस सेकंड, दस सेकंड।
एक लाइन बोल देखिए, महाराष्ट्र की राजनीति में शरद पवार एक धुरी हैं और अजीत दादा पवार की वापसी अगर होगी तो वो कांग्रेस और शिवसेना तय नहीं करेगी, वो शरद पवार ही तय करेंगे तय करेंगे ये उसका।
शरद पवार ही तय करें।
और जहां तक अलायंसेस की बात है, सारे अलायंस अननेचुरल हैं आज की तारीख में, कोई वैचारिक अलायंस नहीं है।
ओके, हाँ जाहिर है, जाहिर है। ओके, इसी नोट पे खत्म कर रहा हूं, बहुत धन्यवाद।